चलेगा, स्वागत है आप सभी का साइंस और टेक के ऑफिशियल प्लेटफॉर्म के ऊपर। मुद्दा थंबनेल में देख के आप समझ ही चुके होंगे, यदि नोटिफिकेशन जारी हो गया December के समय, तो अब हमारे पास समय क्या रहने वाला है, किस तरीके से तैयारी करें, सिलेबस को किस तरीके से एक साथ कंपाइल कर पाएँ ताकि हमें एग्ज़ाम तक सारी चीज़ें हम कवर कर लें और एग्ज़ाम तक हम मोटिवेट भी रह पाएँ। इन सभी मुद्दों के ऊपर चर्चा करने के लिए आज मैं आप सभी के सामने फिर उपस्थित हूँ। बात करते हैं, यदि जैसा कयास लगाए जा रहे हैं फिलहाल कि यदि नोटिफिकेशन December में आ गया, और बहुत सारे चांसेस हैं कि December में नोटिफिकेशन आने के भी, अब यदि December में नोटिफिकेशन आ गया तो तैयारी का जो आयाम होना चाहिए, तैयारी की जो दिशा या डायरेक्शन होना चाहिए वो किस तरीके की यहाँ पर हो ताकि तैयारी भी कंप्लीट हो और प्री भी एग्जाम भी यहाँ पर निकले। सर, इस समय हम कहीं ना कहीं से तैयारी कर रहे हैं, किसी ना किसी सोर्स के माध्यम से, किसी ना किसी ऑनलाइन ऑफलाइन के माध्यम से, या सेल्फ भी हम तैयारी कर रहे हैं। अब तैयारी कैसी होनी चाहिए? अब किसी भी एग्जाम को निकालने के लिए आपके पास एक स्पेसिफिक रणनीति जरूर होनी चाहिए। अब वर्तमान समय के आप जो एग्जाम देखेंगे ये रणनीति से ही निकल रहे हैं। अब कई बच्चे ऐसे भी देखने को मिलते, बहुत पढ़ाई कर रहे हैं, दिन भर बैठे हुए हैं, दस-दस घंटे पढ़ाई की है, उसके बाद भी प्री उनका रुक रहा है, प्री रह रहा है। प्री रहने के क्या रीज़न यहाँ पे हो रहे हैं? तो कुल मिला के आपको अपना एनालिसिस सब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अब इस समय यदि हम बात करते हैं तैयार मेहनत के साथ साथ आपके पास एक बहुत बढ़िया स्ट्रेटजी भी होनी चाहिए, रणनीति होनी चाहिए, किस तरीके से एग्जाम को हमें क्रैक यहाँ पर करना है। और रणनीति बहुत ज़्यादा मदद इसमें शामिल करती है। मतलब रणनीति के माध्यम से आपका जो एफर्ट कई गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। कई बार मैंने ऐसे लोगों को भी देखा है, वो बताते कि सर ये टॉपिक हमने पढ़ा ही नहीं था और वो आया भी नहीं। बस यही कहलाती है रणनीति कि किस टॉपिक के ऊपर फोकस करना है। चलेगा, सो बात करते हैं इसी रणनीति के ऊपर। पहले आप सभी को बता दूं, सिलेबस आप सभी के पास होगा ही। मध्य प्रदेश में जो प्री का जो सिलेबस है इसमें कौन-कौन से पोर्शन आते हैं। पहले यदि आपने इसको एनालिसिस कर लिया पूरे सिलेबस का, तो आपको ये पता चल जाएगा क्या पढ़ें और क्या छोड़ें। वर्तमान समय युद्ध यही है, पढ़ने और छोड़ने के बीच जो डिफरेंस जो है, बस ये बस आपको पता हो जाए, सो कम पढ़कर भी प्री एग्जाम क्वालिफाई होता है। सिर झुकाकर किताब उठाकर पढ़ाई नहीं, ऐसा नहीं, थोड़ा दिमाग ओपन करके पढ़ाई आपको करनी है। वो आपको जो प्री का जो सिलेबस है इसमें एक आपको झलक देखने को मिल जाएगी। जैसा कि मैं बात करता हूं प्री का सिलेबस, पहले सिलेबस पढ़ देता हूं, फिर आप खुद ही बताओगे वरीयता क्रम में किसे ऊपर रखना चाहिए।
प्री की यदि हम बात करते हैं तो इसमें हमें देखने को मिलेगा भारत का इतिहास देखने को मिलेगा, हिस्ट्री ऑफ इंडिया। इसके बाद देखने को मिलेगा क्या, मध्य प्रदेश के बारे में हिस्ट्री और कल्चर, लिटरेचर, साहित्य किसका, मध्य प्रदेश का। बात करेंगे भारत का भूगोल, ज्योग्राफी ऑफ इंडिया देखने को मिलेगा। मध्य प्रदेश की आपको ट्राइब देखने को मिलेंगी, लोक कला, संस्कृति, विरासत यहाँ पे देखने को मिलेंगी। मध्य प्रदेश की ज्योग्राफी देखने को मिलेगी, इसका भूगोल। भारत और मध्य प्रदेश की संवैधानिक व्यवस्था, भारत की तो हम पढ़ते ही हैं पॉलिटी में, साथ में मध्य प्रदेश की। भारत एवं मध्य प्रदेश की इकोनॉमी, अर्थव्यवस्था साफ साफ लिखा हुआ है मध्य प्रदेश। अगला साइंस, एनवायरनमेंट और हेल्थ सेक्टर। बात करते हैं यहां पर करंट अफेयर्स, वो भी नेशनल, इंटरनेशनल, स्पेसिफिक मध्य प्रदेश के बारे में भी आपसे पूछा जाएगा। और आईसीटी के अंतर्गत आपको देखने को मिलेगा सूचना प्रौद्योगिकी और संचार। ये जो आपको सिलेबस दिखाई दे रहा है, यदि आप मेरे से पूछो कि इसे तैयारी का पहला पायदान क्या होना चाहिए, तो आप बहुत गौर से आप देख रहे हो, सो आप देखिएगा। सो हम बात करते हैं तैयारी के पहले पायदान पर हम किसे यहाँ पे रखें ताकि हमारा काम ठीक-ठीक बने। देखो क्या लिखा है, मध्य प्रदेश का साहित्य, मध्य प्रदेश का इतिहास दिखाई दे रहा है आपको। हमने बोला मध्य प्रदेश में पाई जाने वाली जनजातियां, लोक विरासत आपको यहां पर देखने को मिलेगी। मध्य प्रदेश का भूगोल, मध्य प्रदेश की राज व्यवस्था, मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि ये कुछ ऐसे टॉपिक आपको दिखाई दे रहे हैं जिनमें मध्य प्रदेश क्या पूछा जा रहा है, ज़्यादा ही पूछा जा रहा है। तो सफलता का मूल मंत्र की शुरुआत होगी मध्य प्रदेश। आप मान के चलिएगा पिछले सालों जैसे मध्य प्रदेश से 30 से 40 परसेंट का वेटेज, 40 से ज़्यादा भी हो सकता है क्वेश्चन के मामले में। ये आपको मध्य प्रदेश का ही आपको देखने को मिलेगा। मध्य प्रदेश से संबंधित क्वेश्चन ही आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, क्योंकि वो साफ साफ बोल ही रहा है भाई साहब कि मध्य प्रदेश का इतिहास, संस्कृति यहाँ से क्वेश्चन करूँगा मैं। मध्य प्रदेश की जो आदिवासी ट्राइब है, उनकी विरासत है, उनके लोक आपके त्यौहार वगैरह हैं, यहाँ से क्वेश्चन करेंगे। मध्य प्रदेश का भूगोल पूछेंगे, मध्य प्रदेश संवैधानिक और मध्य प्रदेश का इतिहास पूछा जाएगा। तो आप इशारा समझिएगा, इशारों ही इशारों में बता दिया एग्जामिनर ने मध्य प्रदेश को बहुत अच्छे तरीके से तैयार करना है। तो हमारी सफलता के पहले पायदान पर शामिल होगा मध्य प्रदेश, जिसको आपको बहुत बढ़िया तरीके से आपको तैयार करना रहेगा। साथ में एमसीक्यू भी आपको लगाने हैं। कई बार क्या होता है, डेटा ऐसे बार बार यदि हम देखते हैं तो डेटा ऐसे याद नहीं होते हैं, मगर यदि हम उसको क्या करें, क्वेश्चन के माध्यम से लगाते हैं तो वो डेटा भी हमें याद हो जाते हैं।
तो हमने बोला सबसे पहले पायदान पर क्या रहेगा, मध्य प्रदेश यहाँ पर होना चाहिए, ठीक है। सर अब दूसरा पायदान किसका रखे जहाँ से क्वेश्चन बनेंगे ही, निश्चित तौर पर बनेंगे क्वेश्चन। इस दूसरे पायदान पर मध्य प्रदेश के अलावा मैं रखना चाहूंगा इसको, सूचना प्रौद्योगिकी को मैं रखना चाहूंगा। सर ऐसा क्यों? वर्तमान समय इसी सूचना और संचार प्रौद्योगिकी का समय है। कंप्यूटर का यूज़ हो रहा है, रोबोटिक्स का यूज़ हो रहा है, एआई का यूज़ हो रहा है और नए नए एक्सपेरिमेंट भी यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। तो दूसरे नंबर पर मैं रखना चाहूँगा इस वाले पोर्शन को। ये ऐसा स्टैटिक पोर्शन आपको देखने को मिलेगा और कुछ डायनामिक पोर्शन आपको देखने को मिलेगा, यहाँ से क्वेश्चन बनेगा ही। तो मध्य प्रदेश के बाद इसको मैं रखना चाहूँगा दूसरे नंबर पर। सर तीसरे नंबर पे हम क्या रखें जहां से फिर क्वेश्चन बनेंगे? तीसरे नंबर पे रखना चाहूंगा मैं ये राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय और मध्य प्रदेश का समसामयिक, इसको नंबर तीसरे पे रखना चाहूंगा। सर इसको तीसरे पे रखने का उद्देश्य क्या है? यहां से क्वेश्चन डेफिनेट आपको देखने को मिलेंगे, निश्चित तौर पर पूछे जाएंगे और ये क्वेश्चन ऐसे होंगे पता होगा तो ही ठीक है, अदरवाइज तो फिर तुक्का जिंदाबाद। तो यहां से निश्चित, यहां से क्वेश्चन निश्चित और मध्य प्रदेश से क्वेश्चन निश्चित पूछे जाएंगे। सर अब और क्या अगले पायदान पे किसको रखेंगे? अगले पायदान पे मैं रखना चाहूंगा इस हेल्थ वाले चैप्टर को, यहां से इसमें जेनेटिक्स वाला पोर्शन आता है, हेल्थ वाला आता है, एनवायरनमेंट वाला आता है और बेसिक साइंस वाला पोर्शन आता है। तो नंबर चार में मैं रखना चाहूंगा इस वाले भाग को रखना चाहूंगा। ये चार जो मैंने भाग आपको बताए हैं ना, आप पेपर उठा के देखिएगा, साठ से सत्तर परसेंट तो यही भाग कंप्लीट, साठ परसेंट तो करा ही देंगे आपका भाग ये कंप्लीट। साठ परसेंट नंबर हमें पहले सिक्योर हमें यहाँ पे करने हैं। अब हम कहाँ पे जाएं, क्योंकि ये कम समय में जल्दी हो जाएगा। जैसे मध्य प्रदेश डेटा याद करने हैं, इसमें ज़्यादा कंसेप्ट आपके नहीं हैं, कौन सी पहाड़ियाँ कहाँ से, नदियाँ कहाँ से, कौन सी जनजातियाँ कहाँ से, कैसा इनके मकान होते हैं, कैसे रहते हैं, कौन से त्यौहार होते हैं, इनको तो लर्न ही करना, याद ही करना और मैप से देख के समझना भी है। तो मध्य प्रदेश सबसे पहले मैंने यहाँ पर इसलिए बताया। दूसरे नंबर पर हमने बोला संचार प्रौद्योगिकी को, क्योंकि उसी का समय यहाँ पे चल रहा है। तीसरे नंबर पर मैंने बोल दिया अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय घटनाएं और मध्य प्रदेश से संबंधित समसामयिकी ज्ञान। चौथे नंबर पर मैंने यहाँ पे बोल दिया विज्ञान और पर्यावरण। साठ परसेंट पेपर यहाँ से तैयार हो चुका है आपका, साठ परसेंट पेपर यहीं से तैयार हो चुका है। अब सर रिमेनिंग छोड़ेंगे तो वैसे भी नहीं, हमें तो पहले मैक्सिमम स्कोर करना है। तो 60 परसेंट स्कोर करने के बाद अब हम बढ़ेंगे यहाँ पर आगे की तरफ। क्यों? क्योंकि ये जो सिलेबस है, जैसे उसने बोला भारत का इतिहास, अब यदि आप पढ़ने बैठ जाओ भारत का इतिहास, तो फिर आप पढ़ते ही पढ़ते ही जाओ। बच्चा क्या काम करता है, वो पढ़ाई करने की शुरुआत यहाँ से करता। सर लिखा तो है हिस्ट्री ऑफ इंडिया, शुरुआत क्यों ना हम यहीं से करें? नहीं, मध्य प्रदेश पीएससी MPPSC की शुरुआत मध्य प्रदेश से पहले होगी। अब यहाँ पर से इतिहास की बात करते हैं, टाइम कंज्यूमिंग भी है, ज़्यादा समय यहाँ पे लगेगा। इसमें भी पुराने पेपर के एनालिसिस के आधार पर आप देखो, जो एंशिएंट पोर्शन जो है प्राचीन भारत और आधुनिक भारत से ज़्यादा क्वेश्चन बने हुए हैं, उसको पहले कवर करो। ये आपको ट्रेंड का एनालिसिस 100% करना रहेगा, इसको आप पढ़ो। फिर आपने बोला फिर हम पढ़ सकते हैं, अब आपको लग रहा कि सर भूगोल पढ़ लें, ज्योग्राफी पढ़ लें, मैंने कहा अब सब पढ़ लो आप। अब आपने सर उसके बाद हम पॉलिटी पढ़ लें, मैंने कहा पॉलिटी पढ़ लो। भारत के बारे में देख लें, उसके इकोनॉमिक्स, मैंने कहा इसके बारे में देख लो। आपने बोला भारत का भूगोल भी देख लें मध्य प्रदेश के साथ साथ, मैंने कहा देख लें। आपने बोला भारत की अर्थव्यवस्था भी देख लें, मैंने कहा देख लो। आ रही मेरी बात समझ में? तो शुरुआत करनी है मध्य प्रदेश से। ये चार पोर्शन सबसे पहले जो आप मेरे हिसाब से आप पढ़िएगा, मैक्सिमम नंबर आपके आएंगे। उसके बाद फिर आपको जहां से रुचि आपकी समझ में आ रही है, आपको लग रहा है इतिहास पहले पढ़ना है कि भूगोल पहले पढ़ना है कि आपकी अर्थव्यवस्था आपको पहले पढ़नी है, जो आपकी फिर रुचि के हिसाब से वो आप कंप्लीट करिए। कंप्लीट सब करना है, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि उनको छोड़ना है। मैं एक वरीयता क्रम आपको डिसाइड करके बता रहा हूँ कि भाई इसको पहले, अधिकतर होता यह है कि जिन बच्चों को जो सब्जेक्ट ज़्यादा पसंद में आता है, प्री तैयारी करते समय वो उसको ज़्यादा पढ़ते हैं। जैसे कोई पॉलिटी को बहुत ज़्यादा पढ़ता है, कोई साइंस को ही बहुत ज़्यादा पढ़ रहा है, कोई पता चला कि इकोनॉमिक्स को ही बहुत ज़्यादा पढ़ रहा है। तो ये जो वरीयता क्रम है ये आपको पता होना चाहिए। यही वरीयता क्रम, यही कहलाती है स्ट्रेटजी, इसी को ही बोलते हैं पिछले सालों का ट्रेंड एनालिसिस। उसी के आधार पर ही होता है क्या नंबर मैक्सिमम आपको मिलेंगे और उसी के आधार पर ही सिलेक्शन होता है। अदरवाइज अधिकतर लोगों को मैंने यही कहते हुए सुना है कि सर मेहनत तो बहुत की थी, मगर हमें दो एग्जाम देख के समझ में आया कि हमें सबसे पहले मध्य प्रदेश पढ़ना था, फिर हमें यहाँ पर सूचना प्रौद्योगिकी करंट अफेयर्स हमें देखना था। कई लोग बोलते हैं कि सर करंट अफेयर्स इतना बड़ा है, कैसे पढ़ें, उसके लिए फिर आपको एक मास्टर चाहिए। अपने इसी प्लेटफॉर्म के ऊपर सुबह सुबह आशीष सर क्लास लेते हैं, एक क्वेश्चन बाहर नहीं जाता है। सुबह एक घंटा मात्र पैसिवली आप बैठ जाइए, बातें ईयरफोन लगा के सुनते रहिए, पीडीएफ मिल जाए उसका आखिरी में एनालिसिस बस कर लीजिएगा। एक क्वेश्चन बाहर नहीं जाता। अब इससे ज़्यादा क्या ही बताया आपको। ना ही किसी मैगजीन के पीछे भागना, ना ही अखबार के पीछे भागना है आपको, ना ही किसी पीडीएफ नोट्स के पीछे आपको भागना है। इसी प्लेटफॉर्म के ऊपर डेली 8 से 9 आशीष सर क्लास लेते हैं, बार बार वो उसका इतना रिवीजन करा देते हैं, बच्चे बोलते हैं कि सर क्लास में ही याद हो गया था हमें तो ये, इतना वो रिवीजन करा देते हैं। बस एक घंटे क्लास ईयरफोन पढ़ फंसाकर पैसिवली लीजिए, पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल के ऊपर उपलब्ध हो जाती है, बस उससे काम हो जाना है।
रोज एक घंटे में काम हो जाना है उसका, और वो डेली क्लास ले रहे हैं, है ना। तो उसका लोड नहीं लेना ज़्यादा। लोग बोलते हैं सर इसको कहाँ से पढ़ें, क्या कर लें, क्या हम तूफानी कर जाएं यहाँ पे। कुछ ना तूफानी करो, सुबह आठ से नौ क्लास ले लो इसी प्लेटफॉर्म पर, इसी में कल्याण हो जाना है। बात समझ मारी। इस वरीयता क्रम में हम तैयारी करना शुरू करें। प्लस जहां से भी आप तैयारी कर रहे हैं, जिस भी संस्थान से कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, टेस्ट सीरीज को आपको जरूर लगाना, जहां से आपको पसंद आए। सभी टेस्ट सीरीज बहुत ही बढ़िया होती हैं। हर कोचिंग संस्थान ये चाहता है कि हमारे जो क्वेश्चन है वो एग्जाम में सीधे सीधे देखने को मिले। हर किसी का ये सर्वोत्तम प्रयास होता है। तो किसी भी संस्थान की कोचिंग की, किसी भी कोचिंग से, किसी भी संस्थान से आपको टेस्ट, टेस्ट सीरीज आपको जरूर लगानी है, एफएलटी आपको जरूर लगानी है। पहले टॉपिक वाइज लगा लीजिए और फिर फुल लेंथ टेस्ट पेपर जरूर दीजिए। पढ़ाई में थोड़ी कमी हो जाए चल जाएगा, मगर जो टेस्ट पेपर में देने में और उसके एनालिसिस करने में कोताही या कमी नहीं होनी चाहिए। यही होता है प्री निकालने का मूल मंत्र। I hope मेरी बातें आपको समझ में आ रही होंगी। तो ये कुछ बातें थी प्री को लेकर कि भाई December में यदि आ जाए तो क्या काम करें कि ताकि हमारा जो एड्रिनल हार्मोन है तेज़ी के साथ ना निकले और तेज़ी के साथ हार्ट बीट ना बढ़े। तो हार्ट बीट बढ़ने से यदि बचाना है तो मैं जो आपको बातें, मैंने जो आपको फंडे बताएं, इनको ज़रूर आप फॉलो करिएगा, सौ परसेंट आपको सफलता मिलेगी आने वाले समय में। MPPSC संबंधित और कोई प्रश्न भी आप, आ, आपके पास है या आप चाहते हैं कि सर आ, ये हमें कोई समस्या आ रही है, ये ऐसा कोई टॉपिक है, तो वो क्वेश्चन भी आप बिल्कुल कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हैं। आने वाले समय में उस विषय के ऊपर भी मैं मंथन करके कुछ नई चीज़ें आपको निकाल कर दूंगा। ठीक है, चलेगा। सो मुलाकात करते हैं आप सभी लोगों से फिर किसी एक नए वीडियो में। ओके भाई, thank you.